अब देश की समूदरी शमताओं को बढ़ाने के लिए भारतीय तत्रक्षकबल ने एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर को शामिल किया है इस हेलिकॉप्टर को ओरिशा के भुवनेश्वर में इंडियन कोस्गार्ट के बेड़े में शामिल किया गया है अब उन्नत हेलिकॉप्टर का ये सबसे उन्नत संसकरण, पश्चिम बंगाल और उरिशा तर्ट तथा उससे आगे कोस्गार्ट की समूदरी शमताओं को बढ़ाएगा ये मेडिन इंडिया हेलिकॉप्टर है दोस्तों जिसे सोदेशी रूप से हेल के दोरा बनाए गया है दोस्तों अमारिका से अब पीडियेटर ड्रोन खरीदने के लिए एक हाई लेवल कमिटी बनाए गयी है और ये कमिटी तीनों से नौं के जरूतों का आकलन करेगी जिसके आधार पर खरीद की अगरीम योजना बनाए जाएगी दोस्तों आपको बता दे कि Made in India अभिहान को उस वक्त करारा जटका लगा था जब इन पीडियेटर ड्रोन का निर्मान देश में नहीं होने के बाद सामने आई थी यानि कि हमने अमारिका से डिरेक्ली खरीदने है वो तकनीक तो हमें देगा ने लेकिन इसके बाद अब रक्षा बंत्राले ने एक हाई लेवल कमीटी बना दी है कहा ये जा रहा है कि ये सम्विती अमारिका से 30 पीडियेटर ड्रोन खरीद के सौधे को या इस सौधे में कटोती करने के लिए गठित की गई है दोससे पहले ये बात कही गई थी कि भारत इस तरह की के ड्रोन बनाने में शक्षम है जिस वज़े से इस सौधे को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया था कहा ये जा रहा है कि तीनों सेनाओं के लिए इन ड्रोन्स की आवश्कता हैं पीडियेटर ड्रोन का इस्तमाल निगरानी के साथ साथ गती रोध दूर में दुश्मन के ठिकानों पर हमला करने के लिए किया जा सकता है भारत के पास इस वक दो पीडियेटर ड्रोन्स है जिने की लीस पर लिया गया है और ये दोनों ड्रोन्स हिंद महासागर शेतर में गति विडियो पर नज़र रख रहे हैं और भारतिय नौसेना की मदद कर रहे हैं इन दो ड्रोनों से चीन की रिसर्च वेसल्स और एंटी पाइरेसी स्कॉर्ट फोस की आज आई पर लगातार नज़र रखी जा रही है यानि कि दोस्तो इन 30 पीडियेटर ड्रोन्स की खरीद में कटौती हो सकती है और जिसमें की ये तैक किया जाएगा कि इनकी कितनी जरौत ह और कितनी संख्या में और इसके लिए हाई लेवल समयती जैसे बने बताया कि गठित कर दी गई है लेकिन दोस्तो भारत के पास इस तरके की तक्नीक का आना बेह ज़रूरी है शायद अगर हम कुछ संख्या में ले भी लेते हैं लेकिन इसकी स्टड़ी हमें करनी पड़ेग जिसमें की सुदेशी रूप से बने टर्बो चार्जर डीजल इंजन का इस्तमाल किया जाएगा कहा जा रहे कि इसे इस तरीके से डिजाइन किया जाए कि इसमें 155 mm की गन सिस्टम को मांट किया जा सके साथ ये भी कहा जा रहे कि इसकी इंटलेक्चुल प्रॉपर्टी का जो अधिकार होगा वो वीकल रिसर्च एंड डेवलमेंट इस्टैबिश्मेंट की पास होगा दोस्तों ये फैसला भी तभी आया है जब रक्षामंत्राले ने अभी हाली में तीसरी पॉजिटिव लिस्ट जारी की है दोस्तों बता दे कि ये औल टेरन ट्रक कई विशेशत मिलीमेटर का और इसकी स्पीड ब्लाक टॉप रोड पर दब्बे किलोमेटर प्रतिगंटा होनी चाहिए और क्रॉस कंट्री में 30 किलोमेटर प्रतिगंटा इसके लावा फुल फ्ल फ्यूल टैंक के साथ इसकी रेंज 500 किलोमेटर होनी चाहिए दोस्तों DRDO की CVRDE एक Unmanned Ground Combat Vehicle को बना रही है जो की Arjun MK1 Main Battle Tank के आधार पर होका अब इसके लिए CVRDE यानि की Combat Vehicle Research and Development Establishment ने Request for Proposals जारी किया है जिसमें की इस Unmanned Ground Combat Vehicle के लिए Auto Loader का विकास और सप्लाई इसके अलावा hardware का integration में शामिल है दोस्तों यां तक Defense Update पसंद आईए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और शेयर भी पाकिस्तान से आतंग की सीमा पार करने की कुशिश करते हैं तो वहीं ये बांगलादेश भी कम नहीं है दर असल भारत ने गलती ये कर दी थी उनिस्यकतर के दौरान की चाहते भी भारत इसको अपने में नहीं मिला पाया और ये आज बहुत-बहुत-बहुत सरदर्थ हमारे पडोस में होकर बैढ़िया है हाला कि विभाजन भी गलत तरीके से किया गया था पूर्वी और पश्चिवी पाकिस्तान ये क्या तरीका था लेकिन आज ये हमारे गले की हड़ी बन गया है 1971 की लड़ाई तो आप सबको मालूम ही है शिमला एग्रिमेंट के विजए से सब कुछ संडे बस्ते में चला गया ना ही हम पियोकव को ले पाए और ना ही हम सिली गुडी गौरी डॉर को चोड़ा करने की सोच पाए बेराल खबर की बात करते हैं जिसमें कहा ये जा रहा है कि BSF ने भारत बांगलादेश की सीमा से 6 बांगलादेशी नागनिकों को पकड़ाया और इन पकड़े गई लोगों में 3 महिलाएं और एक बच्चा भी शामिल है और पुस्ताश के बाद इनने वापस बांगलादेश की सीमा सुरक्षाबल के हवाले कर दिया गया यानि कि दोस्तों इससे साफ तोर पर पता चल रहा है कि यहाँ पे बांगलादेश की सीमा सुरक्षाबल है वहाँ पर भांग और गांजा दोनों ही फुकरे होते हैं इसके अलबा बांगलादेश ने कहा कि इन आरोपियों को तब पकड़ा गया जब रंग घाट और जीतपूर सीमा की चौकियों को पार करके भारत की सीमा में दाखिल होने की कोशिच कर रहे थे लेकिन लोगों ने कहा कि वे अपने रिष्टतारों से मिलने के लिए भारत आ रहे थे और यहीं नहीं दोस्तों ऐसे में इन सीमा पार कराने के लिए बंगलादेश के दल्ले मतलब दलाल यह लोग काफी एक्टिव हो रखे हैं कहा जा रहा है कि इन आरोपियों से जब पूस्थाच की गई तो इन्होंने कहा कि भारत आने के लिए इन लोगों ने बंगलादेश सीमा से भारत की तरफ हो रही है और यही निस कहला रहा का इन बार तसकरी के मामले भी आते हैं फाइरिंग भी शुरू हो जाती है और स्ब्से वड़ी बात यह है कि बंगलेश कि घुसपेट पाकिस्तान के दोरह bearत में जो घुसपेट बंस मामलें काफी ज़ादा हो गई है इस कहला हो तो सो भारत मैंनमार सीमा पर भी गुसपैट होती है उसमें भी 133 मामले दर्श किये गए थे लेकिन बांगलादेश बॉर्डर से 1787 गुसपैट हुई है और जैसे कि मैंने कहा कि भारत पाकिस्तान सीमा पर गुसपैट काफी कम हो चुकी है और अभी तक केवल 128 बा कि इस इस खबर पर पाकिस्तान की तरफ से कोई अधिकारिक बयान नहीं आया है इस रिपोर्ट में बाजवा का नाम तो नहीं लिया गया लेकिन ये कहा गया है कि इम्रान की तरफ से एक सीनियर अधिकारी को हटाने की मांग की गई थी दोसर रूस यूक्रेन की जंग के बीज में फिल्लैंड की नाटो देशों से नस्दी की भारी पढ़ने लगी है बता दे की यूक्रेन की राजपती व्लादे मिर जिलन्सकी जब फिल्लैंड की संसत को संबोधित कर रहे थे तो तब ही फिल्लैंड पर साइबर हमला हुआ इसके साथ ही फिल्लैंड के हवाई शेतर का उलंगन का मामला भी सामने आया फिल्लेंड के रक्षा मंत्राली ने कहा कि दोपेर करीबन बारा बजे रक्षा मंत्राली के वेबसाइट पर हमला हुआ हमले की जानकारी मिलते ही वेबसाइट को बंद कर दिया गया और पूरे मामले की जहां चल रही है बतादे कि увер attack से पहले फिन्लेंड ने बताया कि रूस के एक विमान ने करीबन 3 नित के लिए उनके हवाई सीमा का उलंखन किया था विमान फिन्लेंड के हवाई शेतर में आने के कुछ समय के बाद वापस चला गया बता दे कि फिन्लैंड रोशया के साथ 1300 किलोमेटर की सीमा को साजा करता है और ऐसे में रूस और यूकरेन की जंग के बीच फिन्लैंड और रूस में तल्की बढ़ती जा रही है फिन्लैंड ने हाली में दो रूसी राजनेकु को अपने देश से बाहर निकाल दिया था और राजनितिक अंजाम भुगतने के लिए तयार रहना होगा। नासा ने अभी हाली में मार्च में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें कहा गया था कि भारत के 103 अंत्रिक्ष्यान और 114 अंत्रिक्ष मलबा अबजेक्ट हैं। 3,874 अबजेक्ट धर्ती का चक्कर लगा रहे हैं। बतादे कि इस रोक के भीतर अंत्रिक्ष मलबे से संबंदी सभी गतिव विदियों का समन्वे करने के लिए और टकराओ के खतरे से भारती ऑपरेशनल अंत्रिक्ष संपत्यों की सुरक्षा के लिए करनाटा के बैंगलोरों में एक डेडिकेट अंत्रिक्ष इस्तिती जाग बंदे मत्रम